nagpur में हुए चुनाव को लेकर चंद्रशेखर बावनकुले ने कहा कि nagpur में हुए चुनाव में विरोधी पक्ष ने सत्ता और पैसों का अत्यंत अमर्यादित तरीके से उपयोग किया है। पालक मंत्री और नाना पटोले भी इस चुनाव में शामिल थे, जैसे कि पूरे महाराष्ट्र और भारत का चुनाव था। ऐसा उन्होंने पैसा और सत्ता का अत्यंत तरीके से दोहन किया है।
देखिए कि ये चुनाव में ओबीसी के खिलाफ ओबीसी कैंडिडेट खड़े थे, इसलिए आरक्षण का जो प्रभाव था वो इस पे नहीं था। ओबीसी आरक्षण का जहां तक विषय है कि महाराष्ट्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने 4 मार्च 2021 को ही आदेश दिया है, ट्रिपल टेस्ट करके उनको आरक्षण दीजिए ओबीसी को। लेकिन सरकार ने ऑर्डिनेंस निकाला है, वट हुकुम निकाला है। अब राज्य सरकार की जवाबदारी बनती है वो वट हुकुम को सुप्रीम कोर्ट से क्लियर करे और आने वाले चुनाव में ओबीसी आरक्षण दे। देखिए कि nagpur की जहां तक बात है, यहाँ nagpur में सत्ता और पैसे का अमर्याद वापर हुआ है। एक एक सीट पे एक एक मंत्री आके बैठे थे, एक एक एमएलए आके बैठे थे और हम लोग पूरी तरह से लड़े। लेकिन ये चुनाव में पूरी तरह से सत्ता का जो परसेप्शन है वो भी हुआ। पालक मंत्री और बाकी मंत्री भी ये चुनाव में खुद खड़े रहे, नाना पटोले खुद इस चुनाव में थे। तो मुझे लगता है कि इन्होंने ये महारा-, nagpur का चुनाव जैसे पूरे महाराष्ट्र का और भारत का चुनाव ऐसा उन्होंने, अ, वातावरण किया था और उनमें वो सफल हुए। लेकिन हम ज़्यादा पीछे नहीं है, निश्चित रूप से आगे हम इसका जो भी एक दो सीटें कम हुई हैं उसका आकलन हम करेंगे।